चदरबुर की सिटी कोतवाली पुलिस ने दो चोरों को ग्रफतार किया है और ये दोनों आपस में पिता पुत्र हैं ये लंबे समय से चोरी की घटनाओं को अंजाम दे रहे थे इन्होंने चोरी की एक वारदात को कुबूल किया है कोतवाली थाना प्रभारी अनूप यादों ने बताया कि बिगत सोला मार्च को राजरंगर बाईपास पर रहने वाली नाहिद पत्नी मुवीन खान ने रिपोर्ट लिखाई थी कि उनके सूने घर में रात के वक्त चोरी की बारदात को अंजाम दिया गया और चोरों ने यहां रखे जेवरात और दस हजार रुपे की नगदी सहित घरेलू सामान चोरी कर लिया इस मामले में जब पुलिस ने तफ्तीश की तो पुलिस को बबलु कुश्वाहा और उसका पुत्र हथे चड़ा बबलु कुश्वाहा चदरपुर के बाईपास मार्ग पर मापूला देवी मंदर के समीप रहता है बबलु कुश्वाहा के साथ उसका नाबालिक बेटा भी चोरी में शरीक था इस मामले में पुलिस ने 15,000 कीमत बाली सोनी की एक अंगूठी 40,000 कीमत की सोनी की चेन सहे तो कुछ अन्य सामगरी बरामत की है